आज हम सीखेंगे दशमलव संख्याओं के उपयोग। अपने जीवन में हम दशमलव संख्याओं का उपयोग कई स्थितियों में करते हैं। अगर आप विचार करेंगे तो आप पाएँगे कि लगभग हर स्थिति में आप दशमलव संख्याओं का प्रयोग करते हैं। उदाहरण के लिए, परीक्षाओं में छात्रों को प्राप्त अंक दशमलव संख्याओं में व्यक्त किए जाते हैं। तापमान दर्शाने के लिए दशमलव संख्याओं का प्रयोग किया जाता है। दौड़ की प्रतियोगिता में स्पर्धकों को दौड़ पूरा करने में लगने वाला समय दशमलव संख्याओं में व्यक्त किया जाता है। इस तरह और कई स्थितियों में दशमलव संख्याएँ प्रयोग होती हैं। तो आइए इस वीडियो में हम दशमलव संख्याओं के कुछ मजेदार उपयोग देखेंगे। सबसे पहले हम समझेंगे दशमलव संख्याओं का प्रयोग क्यों महत्वपूर्ण है। मान लीजिए एक बोतल में दो बटे पाँच लीटर पानी है और दूसरी बोतल में तीन बटे चार लीटर पानी है, तो कौन सी बोतल में पानी ज्यादा है? यहाँ हमें भिन्नों की तुलना करनी होगी, जो आसान नहीं है। लेकिन अगर हम कहते हैं कि एक बोतल में शून्य दशमलव चार लीटर पानी है और दूसरी बोतल में शून्य दशमलव सात पाँच लीटर पानी है, तो अब इनकी तुलना आसानी से की जा सकती है और कहा जा सकता है कि दूसरी बोतल में ज्यादा पानी है। अब आप समझ ही गए होंगे कि दशमलव संख्याओं के उपयोग से मात्राओं की तुलना करना भी आसान बन जाता है। दशमलव संख्याएँ न केवल तुलना करने में सहायता करती है, बल्कि इनके उपयोग से मात्रा को अधिक परिशुद्धता से यानी प्रिसाइजली भी व्यक्त किया जा सकता है। जैसे यहाँ देखिए, यहाँ एक तरबूज का वजन दो प्रकार से व्यक्त किया है। जैसा कि आप देख सकते हैं, यह तरबूज का वजन दो किलोग्राम की तुलना में दो दशमलव दो पाँच शून्य से अधिक स्पष्ट होता है। अब चलिए कुछ उदाहरणों में दशमलव संख्याओं का प्रयोग करें। मोहित ने अपने घर के पास एक पेड़ लगाया। उसे पता करना था कि एक साल में पेड़ कितना बढ़ता है, इसलिए उसने साल के पहले दिन पेड़ की ऊंचाई मापी, जो उसे एक दशमलव चार आठ मीटर प्राप्त हुई। साल भर उसने पेड़ की खूब देखभाल की। जैसे जैसे साल बीतता गया, पेड़ भी बढ़ता गया। साल के अंतिम दिन उसने पाया कि पेड़ की ऊंचाई दो दशमलव एक तीन मीटर से बढ़ गई है। अगर उसे पेड़ की ऊंचाई पता करनी हो तो वह कैसे कर पाएगा? वीडियो रोककर इसे हल करने का प्रयास कीजिए। अगर मोहित को पेड़ की ऊंचाई पता करनी होगी तो उसे साल के पहले दिन की ऊंचाई के साथ ऊंचाई में हुई बढ़त को जोड़ना होगा, यानी कि पेड़ की ऊंचाई बराबर एक दशमलव चार आठ मीटर धन दो दशमलव एक तीन मीटर। इसका परिणाम ज्ञात करने के लिए हम दशमलव संख्याओं को एक के नीचे एक लिखेंगे, जिससे कि दोनों संख्याओं के समान स्थान के अंक एक ही स्तंभ में आए। फिर हम इनका पूर्ण संख्याओं की तरह ही योग करेंगे। फिर हम परिणाम में दशमलव बिंदु के स्तंभ में दशमलव बिंदु रखेंगे। इस तरह से पेड़ की ऊंचाई प्राप्त होगी तीन दशमलव छह एक मीटर। इसलिए साल के अंत में पेड़ की ऊंचाई होगी तीन दशमलव छह एक मीटर। आइए एक और उदाहरण देखें। मंजू प्रतिदिन सुबह एक वृत्ताकार मार्ग पर घूमने जाती है। एक दिन उसने वृत्ताकार मार्ग के दो चक्कर लगाए। पहला चक्कर उसने चलकर पूरा किया और दूसरा चक्कर उसने दौड़कर पूरा किया। यदि पहले चक्कर के लिए उसे पंद्रह दशमलव छह मिनट समय लगा और दूसरे चक्कर के लिए पहले से चार दशमलव नौ मिनट कम समय लगा तो पता कीजिए उसे दोनों चक्कर लगाने के लिए कितना समय लगा। हमें पता करना है कि मंजू को दोनों चक्कर लगाने के लिए कितना समय लगा, इसलिए हमें दोनों चक्कर के लिए लगे समय का योग करना होगा। उदाहरण में दिया गया है कि पहले चक्कर के लिए उसे पंद्रह दशमलव छह मिनट समय लगा, दूसरे चक्कर के लिए उसे पंद्रह दशमलव छह मिनट से चार दशमलव नौ मिनट कम समय लगा। इसलिए दूसरे चक्कर का समय पता करने के लिए हमें पंद्रह दशमलव छह मिनट से चार दशमलव नौ मिनट का व्यवकलन करना होगा। क्या आप बता सकते हैं यह व्यवकलन कैसे किया जा सकता है? सोचिए सोचिए। सही सोचा। पहले हम दशमलव संख्याओं को एक के नीचे एक लिखेंगे, जिससे कि दोनों संख्याओं के समान स्थान के अंक एक ही स्तंभ में आए। फिर हम इनका पूर्ण संख्याओं की तरह ही व्यवकलन करेंगे। फिर हम परिणाम में दशमलव बिंदु के स्तंभ में दशमलव बिंदु रखेंगे। इससे हमें दूसरे चक्कर के लिए व्यतीत किया गया समय प्राप्त होगा दस दशमलव सात मिनट। अब हम दो चक्कर लगाने के लिए मंजू को कितना समय लगा, यह इन दोनों समय के योग से पता कर सकते हैं। इसके लिए हम दोनों दशमलव संख्याओं को एक स्तंभ में लिखेंगे, जिससे समान स्थान के अंक एक ही स्तंभ में आए। फिर हम पूर्ण संख्याओं की भांति इन दशमलव संख्याओं को दाएँ से जोड़ेंगे और फिर परिणाम में दशमलव बिंदु के स्तंभ में दशमलव बिंदु रखेंगे। इससे हमें परिणाम प्राप्त होगा छब्बीस दशमलव तीन मिनट। इस तरह से मंजू को दो चक्कर लगाने के लिए कुल समय लगा छब्बीस दशमलव तीन मिनट। इस तरह से आज हमने सीखा दशमलव संख्याओं के उपयोग। अगले वीडियो में कुछ उदाहरणों से इन्हें और अच्छे से जानेंगे।